Hello friends, welcome to swingtrade. Friends, आज हम बात करेंगे एक स्टॉक के बारे में जो कि उसका नाम है oriental aromatics लिमिटेड कंपनी के बारे में। फ्रेंड्स, इस स्टॉक में अगर हम देखते हैं, ये एक smallcap stock है। ये स्टॉक के बारे में डिस्कशन करने से पहले मैं आप सबको ज़रूर एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। फ्रेंड्स, कोई भी स्टॉक में आप इन्वेस्टमेंट करते हैं ना, अगर पेशेंस नहीं है तो फिर आप मार्केट से गेन नहीं ले सकते हैं। stock market से बहुत अच्छा सा गेन जो हम जो एक्सपेक्ट करते हैं वो कर नहीं सकते। मैं क्यों बोल रहा हूँ, काफ़ी सारे फ्रेंड्स है स्टॉक में तो इन्वेस्टमेंट कर लेते हैं, उसके बाद में फिर उनको पेशेंस नहीं है कि वो स्टॉक में होल्ड करने का, क्योंकि काफ़ी ये होता है, सबके साथ में होता है, आपके साथ में नहीं मेरे साथ में भी होता है। ठीक है, स्टॉक जब भागता है ना उस टाइम पे, उस टाइम पे हम प्रॉफिट बुकिंग नहीं करते। हमारा टारगेट तक सपोज आप, सपोज हमने हंड्रेड रुपीज़ का टारगेट लिया हुआ है, स्टॉक क्या होता है फिफ्टी रुपीज़ से नाइन्टी रुपीज़ तक जाता है, वहाँ पे हमारा टारगेट है हंड्रेड, हंड्रेड तक नहीं जाता है, उससे पहले स्टॉक फिर गिरना स्टार्ट कर देता है, फिर से आ जाता है सिक्सटी तक। फिर उस टाइम, उस टाइम पे फिर क्या करते हैं हम लोग, रिग्रेट करते हैं कि क्या यार हम लोग ने अगर नाइन्टी के प्राइस में सेल कर दिए होते तो हमें एटलीस्ट प्रॉफिट मिल गया होता। तो अभी अभी टू थ्री मंथ्स कंसोलिडेशन में चल रहा है तो फिर प्रॉब्लम है। फ्रेंड्स, ये किसी को भी नहीं मालूम है, ठीक है, स्टॉक कहाँ से जाएगा कहाँ से गिरेगा किसी को नहीं मालूम है। लेकिन हमारा जो रेजिस्टेंस और जो सपोर्ट के बारे में हम बात कर रहे हैं और जो टारगेट तक लेके चलते हैं वो सब अच्छा कंपनी जो फंडामेंटली हमने सिलेक्ट करके कोई भी कंपनी सिलेक्ट किया ना, जिसका टारगेट प्राइस हमने टारगेट तक हमें कोई भी स्टॉक में पोजीशन बनाया है तो टारगेट तक हम होल्ड करना ही है। क्योंकि अगर ऐसा हम करेंगे कि कोई भी स्टॉक में अभी फाइव परसेंट टेन परसेंट प्रॉफिट मिल गया निकल गया, तो फिर ऐसा भी हो सकता है कोई एक बड़ा जंप भी हम मिस कर दें, ठीक है ना। देखिए आज के दिन में तो प्रॉफिट मिला है ना, मैंने, मैंने आपको बताया भी है कि टीवी टुडे में आज थर्टी परसेंटेज का प्रॉफिट भी मिला है। तो प्रॉफिट ऐसे मिलता है, ऐसी बात नहीं है, पेशेंस रखेंगे तो फिर प्रॉफिट मिलेगा। देखिए लास्ट वीक्स में क्या हुआ था, तो वहाँ पे मुझे फिफ्टीन या सेवनटीन परसेंट तक प्रॉफिट मिल चुका था, लेकिन फिर भी मैंने प्रॉफिट बुकिंग नहीं किया, तो उसके बाद में भी स्टॉक नीचे आ चुका था, ठीक है, जहाँ पे कि पोर्टफोलियो में टेन परसेंटेज का प्रॉफिट आ रहा था, फिर भी मैंने होल्ड किया। मुझे मालूम है कि ये स्टॉक का टारगेट यहाँ तक जाना ही है, तो लेकिन जाने के बाद में ऐसा हुआ, प्रॉफिट होने के, मैंने प्रॉफिट बुकिंग करने के बाद में मेरा GTT order सेट होने के बाद में, प्रॉफिट होने के बाद में स्टॉक फिर और ऊपर गया था, मेरा पोर्टफोलियो में नेगेटिव रिटर्न दिखा रहा था, मतलब सेल करने के बाद में वहाँ पे मुझे जो पोजीशन में लॉस में दिखा था वो दिखा रहा था, लेकिन उसमें हमें कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं, हमें जितना परसेंटेज का प्रॉफिट चाहिए हमें प्रॉफिट मिल गया ना, उसके बाद में स्टॉक कहीं भी जा रहा है जाने दो, हमें कोई रिग्रेट नहीं करना है, ठीक है। हमारा जितना प्रॉफिट हमें लेना है हमने प्रॉफिट तो ले लिया ना, उसके बाद में स्टॉक कहीं पे जा रहा है जाने दो, वहाँ से डबल होने दो, तीन डबल होने दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। आप अपना स्ट्रैटेजी के हिसाब से चलिए, कोई प्रॉब्लम नहीं। stock market से थर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट ईजिली आपको मिलेगा, लेकिन पेशेंस के साथ में बैठा रहिए। पेशेंस के साथ में अगर हम बैठेंगे नहीं तो फिर प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। जैसे कि भावेश भाई का मैंने एग्जाम्पल दिया था, भावेश भाई पूछ रहे हैं कि अभी ये स्टॉक में प्रॉफिट क्यों नहीं आया, तो ऐसा नहीं है, आपको होल्ड करना ही है। जहाँ पे फिफ्टी परसेंट एटी परसेंट का प्रॉफिट है तो होल्ड करना ही है। और किसने देन में लिया है, देन में वो बोल रहे हैं कब तक प्रॉफिट आ जाएगा। अभी अगर इन्वेस्टमेंट करके चल चल रहे हैं तो हमें अगर हंड्रेड परसेंट का प्रॉफिट चाहिए तो वहाँ पे एक साल दो साल होल्ड भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी देखिए ये जो कंपनी के बारे में हम बात कर रहे हैं, ओरिएंटल ऑटोमेटिक एरोमेटिक्स कंपनी के बारे में, ओरिएंटल एरोमेटिक्स कंपनी के बारे में अगर बात करें, एक smallcap stock है जो कि 2640 मार्केट कैप है, 40 करोड़ मार्केट कैप है। अगर इस कंपनी के बारे में हम बात करते हैं, केमिकल इंडस्ट्रीज में है और परफ्यूम और स्पेशल आरोमा केमिकल्स और फ्रेग्रेंस एंड फ्लेवर्स में बनाता है। तो इस कंपनी का अगर हम देखते हैं, इसका कंपनी का आरओसी देख लीजिए जो कि 24 का आरओसी है। और कंपनी का अगर हम देखते हैं डेट 0.12 डेट है। अगर कंपनी के ऊपर प्लेस देखते हैं, प्लेस परसेंटेज भी जीरो है। ऑल टाइम हाई जब देखते हैं 1148 का ऑल टाइम हाई है। करंट प्राइस अगर देखते हैं 786 का करंट प्राइस है। तो इसी बेसिस पे अगर हम एक बार जाके प्रॉफिट भी देख लेते हैं इस कंपनी का, इस कंपनी का अगर हम प्रॉफिट देखते हैं, सितंबर का क्वार्टर में सेल्स जो आया है 230 करोड़ का सेल्स है, जो कि पिछला सितंबर में 184, 184 करोड़ का सेल्स था। तो यहाँ पे सेल्स में तो इम्प्रूवमेंट दिख रहा है, अच्छा से इम्प्रूवमेंट दिख रहा है सेल्स में। अगर हम यहाँ पे प्रॉफिट की बात करते हैं, प्रॉफिट अगर यहाँ पे देखते हैं तो 33 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट था लास्ट सितंबर में। अभी का अगर देखते हैं यहाँ पे 12 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट है, प्रॉफिट में डिक्लाइंड है। अगर ईयर ऑन ईयर देखेंगे तो भी डिक्लाइंड है, अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखेंगे तो भी तो भी डिक्लाइंड है, ठीक है ना। तो यहाँ पे डिक्लाइंड हुआ है प्रॉफिट में। तो इसी बेसिस पे अगर हम देखते हैं लास्ट चार क्वार्टर का यहाँ पे अगर प्रॉफिट देखते हैं, यहाँ पे 93 करोड़ का है, यहाँ पे प्रॉफिट आया है। अगर हम सेल्स देखते हैं 872 करोड़ का सेल्स है। सेल्स में तो बढ़िया सा इंप्रूवमेंट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अगर इसी हिसाब से अगर हम लास्ट 10 साल का अगर रिटर्न देखते हैं, 39% का सी ए जी आर रिटर्न दिया है कंपनी ने। अगर प्रॉफिट भी देखेंगे 30% सी ए जी आर का प्रॉफिट भी दिया है, मतलब कंपाउंडिंग प्रॉफिट, ठीक है। तो मतलब ऐसा नहीं कि कंपनी ओनली स्टॉक प्राइस भागे जा रहा है और प्रॉफिट ग्रोथ नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कंपनी का परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छा है, जो कि प्रॉफिट ग्रोथ भी बढ़िया है, सेल्स ग्रोथ भी बढ़िया है। तो इसी हिसाब से अगर हम रिजर्व देखते हैं, रिजर्व भी बहुत अच्छा से ग्रोइंग होते जा रहा है, जो कि रिजर्व अभी 576 करोड़ के पास में पहुंच चुका है। अगर इसका हम बोरोइंग देखते हैं, 70 करोड़ का बोरोइंग है, तो यहाँ पे इतना ज़्यादा बोरोइंग भी नहीं है इसमें। तो इसी हिसाब से अगर हम देखेंगे इसका प्रमोटर का होल्डिंग, प्रमोटर का होल्डिंग एक कांस्टेंट प्रमोटर होल्डिंग है, स्ट्रॉन्ग हैंड्स में 74.1%, 17% का प्रमोटर का होल्डिंग है। तो एफ आई के पास में 0.06% का है। अगर डी आई के पास में देखते हैं 0.01% का डी आई के पास में होल्डिंग है। पब्लिक के पास में 25.77% का पब्लिक के पास में होल्डिंग है। तो अगर आज के दिन का अगर हम डाटा देखते हैं स्टॉक में, तो आज का दिन में इस स्टॉक में 44 परसेंटेज का डिलीवरी फ्रेंड्स उठाया गया है, ठीक है। तो बढ़िया सा एक साउंड सा डिलीवरी भी ये स्टॉक में उठाया गया है। तो अभी हम जाके चार्ट पैटर्न में एक बार स्टडी कर लेते हैं। चार्ट पैटर्न में हमें कुछ नजर आ रहा है तो वो चीज़ मैं आपको जरूर बताना चाहूँगा। फ्रेंड्स देखिए, ये स्टॉक में काफ़ी दिन से 200 डे मूविंग एवरेज को बिल्कुल रिस्पेक्ट नहीं किया था, अभी 200 डे मूविंग एवरेज के पास में स्टॉक बिल्कुल आ चुका है, ठीक है। वो तो पहला पैरामीटर हमारा 200 डे मूविंग एवरेज के पास में आ चुका है। कंपनी भी प्रॉफिटेबल है, आरएसी भी ठीक है, आरओसी अगर हम देखते हैं प्रमोटर प्लेस भी जीरो है, तो इस हिसाब से कंपनी में कोई प्रॉब्लम अभी नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन 200 के 200 मूविंग एवरेज के पास में आ चुका है। अगर हमको इस स्टॉक में पोजीशन बनाना है तो फ्रेंड्स मैं ज़रूर इस लेवल को इंतजार करूंगा, ठीक है। अभी इमीडिएटली मैं कभी भी इस स्टॉक में एंट्री नहीं लेने वाला हूँ, ठीक है। अगर आपको पोजीशन बनाना है, मैं फिर भी आपको बताता हूँ, आप 230 से लेकर 240 के बीच में एक बार नोट कर लीजिए, जो कि 230 से लेकर 240 के बीच में पोजीशन बना के चलिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। स्टॉक तो फंडामेंटली स्ट्रांग है, स्मॉल कैप स्टॉक है, परफॉर्मेंस सुपर है। अगर इसी हिसाब से अगर टारगेट आपको देखना है, टारगेट आप ऑल टाइम हाई तक ड्रैग करके चल सकते हैं, जो कि 1100 का लेवल है, ठीक है। ये स्टॉक में आप टारगेट 1100 का लेवल तक लेके चल सकते हैं। अगर इस लेवल से अगर आप बाई करके चलते हैं, आप अगर यहाँ पे 1100 लेवल तक अगर लेके चलते हैं ये स्टॉक में, आपको एक 49% का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स, ठीक है। एक बढ़िया सा स्टॉक है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन स्मॉल कैप है। कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हैं तो अपना कुछ परसेंटेज थोड़ा सा ही कुछ इन्वेस्टमेंट इसमें कीजिए, ठीक है। आप लार्ज कैप स्टॉक में इन्वेस्टमेंट दबा के कर सकते हैं, जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था टीसीएस है, वो सारे स्टॉक में बढ़िया से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, हिंदुस्तान यूनिलीवर है, बढ़िया से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। लेकिन ये स्मॉल कैप में ज़्यादा वेटेज नहीं देना है, थोड़ा सा वेटेज देना है, जो कि गेन परसेंटेज ज़्यादा है लेकिन वेटेज थोड़ा कम रहना चाहिए, क्योंकि स्मॉल कैप स्टॉक है। जहाँ पे फॉल आएगा तो यहाँ पे थोड़ा बीस परसेंटेज का फॉल आ सकता है, लेकिन लेकिन वहाँ पे ब्लू चिप स्टॉक में दस परसेंटेज का फॉल आएगा, वहाँ पे ज़्यादा ज़्यादा फॉल नहीं आएगा, ठीक है। फ्रेंड्स अगर आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है पोर्टफोलियो मैनेज करने में, पोर्टफोलियो कैसे आप एंट्री करेंगे, कैसे आप पोर्टफोलियो में अच्छा सा गेन लेंगे, अगर stock market में आप न्यूली एंटर किए हैं तो मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा, आप थोड़ा सा सीख भी सकते हैं। अगर वीडियो वगैरह देखेंगे प्लेलिस्ट से विजिट करके, मैं यहाँ पे आई बटन में भी दे देता हूँ, सारे इंपॉर्टेंट वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, वीडियो वगैरह ज़रूर देख लीजिए, देख के आप सीख सकते हैं, ईजिली सीख सकते हैं। आपको थोड़ा सा टाइम निकाल के संडे और सैटरडे में टाइम निकाल के थोड़ा सा देखिए, वीडियो वगैरह बढ़िया से देखिए, अच्छा से सीख सकते हैं। सीख के एंट्री कीजिए, बढ़िया से गेन लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं। swingtrade करना है तो swingtrade कीजिए, नहीं तो आपको लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो बनाना है तो लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो अलग से और एक अकाउंट मैनेज करके उसमें भी बना सकते हैं, ठीक है। अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम हो रहा है पोर्टफोलियो मैनेज करने में, मैं आपको हेल्प कर सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप मेरा डिस्क्रिप्शन में जाके मेल आईडी लिख सकते हैं, जो कि swingtradesks@gmail.com में आप मेल कर सकते हैं।
मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं आपको ज़रूर एक बढ़िया सा पोर्टफोलियो देने के लिए, बना के देने के लिए कोशिश करूँगा, ठीक है। और पोर्टफोलियो में कैसे हम बिल्ड करते हैं और कैसे से प्रॉफिट आप ले सकते हैं। साल में मेरा जो एक्सपेक्टेशन है थर्टी टू फोर्टी परसेंट का आपको तो मिल ही जाएगा swingtrade में। अगर आप फिर भी longterm investment करना चाहते हैं आपको 25 से 30% फिर भी मिल सकता है, ठीक है। कौन सा कौन सा स्टॉक सिलेक्ट करना है, कैसे सिलेक्ट करना है, कौन सा स्टॉक में कैसा वेटेज देना है, वो सारे डिटेल्सली पोर्टफोलियो बना के मैं दे दूंगा आपको। आपको बढ़िया से इन्वेस्टमेंट आप करके चल सकते हैं। अगर आप न्यूली है, अगर आप न्यू नहीं है, अगर थोड़ा दिन हो चुका है stock market में, आप थोड़ा बहुत एनालिसिस खुद कर सकते हैं, तो हमारा वीडियो देख के आप आराम से कर सकते हैं और बढ़िया सा गेन भी ले सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।